हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ suji aloo kachori. बहुत ही easy recipe है और टेस्टी भी। तो आइए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप सूजी, एक कप मैदा, आलू उबाल करके अच्छे से मैश किया हुआ है। मसाले में चाहिए मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, सौंफ पाउडर, घी, नमक, चाट मसाला पाउडर, जीरा पाउडर, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती और आटा गूंदने के लिए दूध। आलू में हम डालेंगे एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच सौंफ पाउडर, एक छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर सकती हैं अगर आपको पसंद आए तो, अच्छी लगे तो। इसको अब इसी तरह से अच्छे से मैश कर लेना है, मिला लेना है। और मिक्स हो चुका है। अब एक बोल में हम सूजी डालेंगे और मैदा डालेंगे। इसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिला लेना है। अब दूध डाल के हम इसको मिलाएंगे। अब इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करके गूंद लेंगे।
अब तैयार हो चुका है आटा। अब इसे हम ढक देंगे आधे घंटे के लिए। आधे घंटे हो चुका है। हमने यहाँ पे कपड़े से ढका था। अब तैयार है आटा। देखिए नरम हो चुका है। अब हम आटे की छोटी छोटी लोई बना लेंगे। इसी तरह से छोटी छोटी लोई बना लीजिए आप सभी आटे का। अब थोड़ा सा आटा, सूखा आटा डाल के हम इसे बेल लेंगे छोटी छोटी पूरी की तरह। इसी तरह से बाकी लोई को भी बेल लेंगे। अब हम इसमें पूरी में आलू डालेंगे। अब इसको इस तरह से अच्छे से मोड़ लीजिए इसको। इसको अच्छे से इस तरह से बना लीजिए कचौरी। इसको अच्छे से दबा के मोड़े। इसमें सूजी है ज़्यादा तो इसलिए फटने का चांस होता है ये। इस तरह सभी कचौरी को बना लीजिए आप। अब कढ़ाई हीट हो चुकी है। अब इसमें हम तेल डालेंगे। तेल हीट हो चुका है। अब इसमें हम बनी हुई सारी कचौरियाँ डालेंगे। अब सबको हम डीप फ्राई करेंगे। इसी तरह से आप पलट लें। हल्का सा ब्राउन हो चुका है। अब फ्राई हो चुका है देखिए अच्छी तरह से। अब इसे हम निकाल लेंगे।
अब तैयार है आलू suji aloo kachori. अब इसे आप खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व करें। अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।